ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे मनी प्लांट के बारे में कि अगर अपने घर में मनी प्लांट लगा रखी है तो आपको किन बातों का ध्यान लखना है वास्तु सास्त में हर पौदे के लिए एक दिशा निर्धा रिखे अगर सही दिशा में पौदा लगाया जाए तो उसे कई फायदे मिल सकते हैं लेकिन गलत दिशा में लगाये फायदे के जिएका नुपसान पहुचा सकते हैं घर में मनी प्लांट लगाने से धन और सुक सम्रिधी बढ़ती है लेकिन गलत दिशा में रखेंai मणी प्लांट के वज़ासे आपको पैसे का नुफसान जिलना पड़ सकता है अभी मैं आपको बताऊंगी कि किस दिशा में नहीं रखें मणी प्लांट को कभी भी इशान कों मतलब उत्तर पूरव दिशा में ना रखें इससे पैसे का नुपसान तो हो गई, सहेत और रिष्टों पर भी निगटिव असर पड़ेगा फिर जमीन पर नहीं फैलाए हमेशा ध्यान रखे कि मनी प्लांट की बेलने कभी जमीन पर नहीं पैलने चीए ऐसा होना भी घर में कई तरह के नुपसान का कारण बन सकता है फिर घर के अंदर लगाए मनी प्लांट को घर के बाहर लगाने की जगर घर के अंदर ही लगाना शूब होता है इसे गमले या बोतल में लगाये जा सकता है फेस पौदे को कभी मुर्जानी न दे मनी प्लांट के पत्तों का मुर्जाना या सफेद हो जाना भी अशुख माना जाता है रोज मनी प्लांट को पानी दे और सफेद या मुर्जाई पत्तियों को काट दे अभी मैं आपको बताऊंगा कहां पौदा नहीं लगाना चीए मनी प्लांट धन के साथ-साथ रिष्टो में मधूरता लाने का काम भी करता है इसे भूल कर भी पुरव पश्र में ना लगाए वरना पती-पत्नी के बीच तनाव हो सकता है सबसे ज़्यादा फायदा कहा होगा वह मैं आपको बताता हूँ मनी प्लांट के लिए आगने को मतलब दच्छिन पुरव दिशा को स्रेष्ट माना गया है इसे गनेज जी के दिशा मानी जाती है यहां रखा मनी प्लांट सुख समर्दी बढ़ता है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पे सबस्क्राइब करें और अपने कमेंट दीशेए धन्यवाद